नमस्कार, मैं हूं विनीता। स्वागत करना चाहूंगी आप सभी युवा दोस्तों का जिन्होंने पूरी तन्मयता से अपनी परीक्षाओं की तैयारी की है और आकाशवाणी के इस कार्यक्रम अभ्यास को वो दे रहे हैं अपना भरपूर सहयोग। आपके भेजे सवालों के माध्यम से हम अवगत होते हैं कि आप किस प्रकार लाभान्वित हो रहे हैं हमारे इस प्रयास से। कुछ समय पहले ही ज्योग्राफी में ह्यूमन ज्योग्राफी पर एक अंक हमने किया और आपके बहुत सारे सवाल ऐसे थे जो अनआंसर्ड रह गए थे, चूंकि वो Physical Geography पर थे। हमने आज बिल्कुल उसी विषय को लिया है और अपने एक्सपर्ट के साथ हम इस वक्त आकाशवाणी के स्टूडियो में बैठे हैं Shri B R Ambedkar college Delhi University के ज्योग्राफी विभाग से प्रोफेसर डॉक्टर Ramashray Prasad के साथ। A very very warm welcome to you, बहुत स्वागत आपका।
Thank you madam, thank you very much.
और सर, आज का तो विषय है भूगोल का Physical Geography in India और मॉनसून्स। तो इस कार्यक्रम का आगाज हम करेंगे एक्सप्लेनर सेगमेंट से और विषय भी है बिल्कुल वैसा ही कुछ, monsoon and its role.
Bharat मुख्य रूप से एक कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था है और भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का योगदान 16% है। कृषि उद्योग पर हमारी निर्भरता के कारण मानसून हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण मौसमों में से एक है। भारत में आमतौर पर मई से अगस्त तक मानसून की बारिश होती है। एक अच्छे मानसून का अर्थ है अधिक कृषि संबंधी रोजगार, जिससे अर्थव्यवस्था में उच्च नकदी प्रवाह होता है। सभी का समग्र सकल घरेलू उत्पादक पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। बैंकों का ऋण शुद्ध ब्याज मार्जिन भी बढ़ाता है। अर्थव्यवस्था में आसान ब्याज दरें प्रबल होती हैं और बैंक शेयरों का मूल्य बढ़ता है। एक अच्छा मानसून सीजन कुओं, जमीन, तालाबों या नदियों से पानी पंप करने के लिए उपयोग किए जाने वाले सब्सिडी वाले डीजल की मांग को भी कम करता है। मानसून भूजल और जलाशयों को भी प्रभावित करता है, जो रबी की फसल की सिंचाई के लिए महत्वपूर्ण है। ग्रामीण भारत में कुएं, नदियां और हैंडपंप पानी के प्राथमिक स्रोत हैं। महिलाओं को पानी लाने के लिए काफी दूर तक जाना पड़ता था। मानसून भूमिगत जल स्तर को नियंत्रण में रखने में मदद करता है। ये ग्रामीण विकास में सहायता करने वाले पृथ्वी के जलाशयों की भरपाई भी करता है और जल विद्युत उत्पादन को भी बढ़ाता है। खराब मानसून का भारत की अर्थव्यवस्था और विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। सूखे के दौरान सरकार को प्रोत्साहन और सब्सिडी के माध्यम से किसानों का समर्थन करना पड़ता है और इससे राजकोषीय घाटा बढ़ता है। इसीलिए अच्छा मानसून सीजन सरकारी खर्च को भी नियंत्रित करता है।
मानसून भारत के सामाजिक और सांस्कृतिक इतिहास का एक बड़ा हिस्सा है। केरल में ओणम, असम में बीहू, उत्तराखंड में हरेला पर्व और राखी, यहाँ तक कि लोहड़ी जैसे त्योहार सभी मौसमी परिवर्तन से जुड़े हैं और मौसमी हवाओं के महत्वपूर्ण आगमन या प्रस्थान को चिन्हित करते हैं।
और एक्सप्लेनर सेगमेंट के बाद हम फिर हाजिर हैं और हमारे साथ हैं Prof Ramashray Prasad और सवालों की लंबी फहरिस्त। तो सबसे पहला सवाल है निवेदिता का झारखंड से। सर ये बहुत ही रेगुलर लिसनर में हैं और पढ़ाई बहुत करती हैं, जाहिर है, इसलिए जो इनका पहला सवाल है।
बहुत अच्छा।
What are the various factors responsible for arrival of monsoon winds in India? Thank you.
मानसूनी पवनें एक तरह से वो पवनें हैं जो दबाव के अंतर के कारण वो बहती हैं। खास करके आप देखें तो मई जून में भारत में गर्मी होती है, तापमान ज़्यादा होता है और इस तापमान के कारण जो भी यहाँ की वायु है या वायुमंडल है वह गर्म होता है।
जी।
और गर्म होने के साथ में आपको भी पता है कि कोई भी अगर गर्म होती है तो उसमें प्रसार होता है। हवा में भी इंटरमोलिकुलर स्पेस में वृद्धि होती है और इस तरह से हवा जब एक्सपैंड करेगी, उसका विस्तार होगा तो घनत्व में कमी आती है। जब घनत्व में कमी होगी तो स्वाभाविक है कि वह दबाव कम होगा और कम दबाव होने के कारण क्या होता है कि गर्म हवा धीरे-धीरे ऊपर की ओर उठना शुरू हो जाती है।
जी। जी जी बिल्कुल।
निम्न वायु दाब का वहां पर क्षेत्र कायम हो जाता है और इस तरह से निम्न वायु दाब की ओर उच्च वायु दाब से पवनें चलने लगती हैं।
हम्म, हम्म।
चूंकि मई जून की बात मैं कर रहा हूं और जून के बाद ही मानसून का आगमन भी होता है भारत में, तो उस समय यहाँ पर गर्मी के कारण इस तरह से होता है। लेकिन आप देखिए कि उच्च दबाव कहाँ पर है। उच्च दबाव उन भागों पर है जहां पर जलखंड है। जलखंड खास करके आप देख लीजिए तो हिंद महासागर है। हिंद महासागर की दो शाखाएं हो जाती हैं, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी। इन भागों पर चूंकि जल क्षेत्र है, जल क्षेत्र पर तापमान उतना अधिक नहीं बढ़ता जितना कि भूखंड पर होता है और इसलिए वहां पर उच्च दबाव हो जाता है और उच्च दबाव वाले क्षेत्र से निम्न दबाव वाले क्षेत्र की ओर वायु का संचार होने लगता है, वो बहने लगती हैं और इसी तरह से ये मानसून की पवनें यहाँ पर पहुंचती हैं और ये इसको हम डिफरेंशियल हीटिंग थियरी कहते हैं।
जी। शुरू हो जाता है। जी।
डिफरेंशियल हीटिंग का मतलब होता है कि तापमान में, खास करके भूखंड और जलखंड के तापमान में अंतर होता है और इसीलिए वायुदाब में परिवर्तन होता है और वायुदाब के परिवर्तन होने के कारण यहाँ पर पवनें इधर की ओर आने लगती हैं। चूंकि समुद्री भाग से वो पवनें आती हैं इसलिए समुद्री भाग पर जलवाष्प उसमें भरपूर होता है और वैसे भी आप जानते हैं कि जब जलवाष्प होता है तो वो हल्का होता है, और वो हल्के जलवाष्प जब एक तरह से कॉन्सेंट्रेट होते हैं, ऊपर की ओर जाते हैं, तो वो फिर घनीभूत होकर के बादल का निर्माण करते हैं और फिर वर्षा होती है।
वर्षा। जी।
तो इस तरह से आगमन जो होता है वो मानसून का, वह इस तरह से होता है।
मानसून का। अगला सवाल है वैशाली शास्त्री का कानपुर से।
मानसूनी वर्षा भारत की विविधता को एक सूत्र में किस प्रकार बांधने का प्रयास करती है?
मानसून की वर्षा का जो इंतजार होता है केवल भारत को ही नहीं, भारत के विभिन्न भागों पर भी सभी लोग इसका इंतजार करते हैं।
जी। हम्म हम्म।
इसलिए कि वैसे भी देखा जाए तो भारत एक विशाल देश है, बड़ा सा भूखंड है और इस इतने बड़े भूभाग पर विविधताएं बहुत प्रकार की हैं।
जी।
चाहे वो हम फिजिकल के ही फॉर्म में मैं विविधता की बात करता हूँ, वो कल्चरल की बात नहीं करता।
हम्म
और फिजिकल के रूप में भौतिक विविधताएं इस तरह से हैं कि आप देखें कि उत्तरी भाग में इतना बड़ा सा हिमालय पर्वत है जो कि विश्व का सबसे ऊंचा पर्वतों में भी एक है। बहुत सारी चोटियां जो उनकी हैं वह विश्व के अन्य जो पर्वतों हैं उनमें भी काफी ऊंची हैं। माउंट एवरेस्ट तो खैर है ही जो कि नेपाल में पड़ता है, और साथ में दक्षिण की ओर पठार भी है, मैदानी इलाका है।
हम्म।
और इस तरह से देखा जाए तो विविधताएं बहुत हैं और इसमें विशाल क्षेत्र होने के कारण और साथ ही ऊंचावच में विविधता होने के कारण यहाँ पर तापमान में अंतर होता है। और जिस तरह से ये विविधताएं पाई जाती हैं, भौतिक विविधताएं हैं, इन भौतिक विविधताओं के कारण भी तापमान में वर्षा में अंतर होता है। इसलिए यह एक तरह से सभी को मानसूनी वर्षा का इंतजार होता है, ताकि जब भी वो वर्षा आए उसके बाद में यहाँ पर खेतीबाड़ी का काम शुरू होता है, सामान्यतः उन भागों में जहां पर कि हमारे पास सिंचाई की सुविधा नहीं है। तो इसीलिए मानसूनी वर्षा का हर कोई को इंतजार होता है और इसलिए वे इसे आने का इंतजार करते हैं, हर कोई इंतजार करता है।
और ये अगला सवाल है स्नेहा का दिल्ली से। ये पूछती हैं।
जलवायु भी भौतिक भूगोल का हिस्सा है। भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु के नाम से जाना जाता है। क्या यह दोनों ही एक हैं या इसमें कोई अंतर है? कृपया प्रकाश डालें।
जी, मेरा भी बिल्कुल यही सवाल था क्योंकि मैं भी कभी कभी सोचती हूँ कि ये मॉनसून, जलवायु, इन सब चीज़ों में बहुत ही मार्जिनल डिफरेंस है या कोई मेजर डिफरेंस है?
देखिए, जब भी हम जलवायु की बात करते हैं तो दो शब्द हम बराबर ही इस्तेमाल कई के बार करते हैं, एक तरह से यूनानिमस वे में या पर्यायवाची शब्द के रूप में इस्तेमाल कर देते हैं, लेकिन दोनों में अंतर होता है।
जी।
एक है जलवायु और दूसरा है मौसम।
हम्म।
मौसम जो होता है वह छोटे से ड्यूरेशन के लिए किसी क्षेत्र विशेष का हो सकता है, लेकिन जो जलवायु होता है वह बहुत बड़े क्षेत्र के लिए लंबे समय की अवधि का एक तरह का वह एवरेज होता है, और वह एवरेज जो भी होते हैं मौसम के डिफरेंट कंपोनेंट्स का, उसका वो औसत कहलाता है।
जी।
जैसे मान लेते हैं कि जब हम जलवायु की बात करते हैं, मौसम की बात करते हैं, तो अभी बादल आ जाते हैं या फिर कभी तेज हवाएं चलने लगती हैं या तापमान में इस तरह का बदलाव होता है।
जी। बदलाव। हम्म
ये सभी हमारे एक तरह से देखा जाए तो मौसम के विभिन्न अवयव होते हैं, भाग होते हैं और इन्हीं सबों का एक तरह से लंबे काल का औसत अगर हम निकाल लें तो उस लंबे काल के औसत को बड़े भूभाग के लिए उसे हम जलवायु का नाम देते हैं।
जी।
ये तो अंतर हो गया। कई बार ये भी कहते हैं कि भारत किस्म की जलवायु, यानी जहां पर जलवायु इस तरह की पाई जाती है वो भारत में पाई जाती है, वह इसके आसपास के क्षेत्रों में भी पाई जाती है, इसलिए इसे मानसूनी जलवायु या भारतीय जलवायु के नाम से भी जाना जाता है, पर मूलतः इसे हम मानसूनी जलवायु की श्रेणी में रखते हैं, इसलिए ये एक अंतर होता है।
तो एक और सवाल आया है, वो है मेरठ से सरफराज पूछते हैं।
मेरा सवाल यह है कि जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक होते हैं और उसका प्रभाव किस प्रकार होता है?
जलवायु को प्रभावित करने वाले अनेकों कारक हैं, उसमें से जो सबसे प्रमुख है वह तापमान है, उसके बाद में बरसात है, पानी यानी वर्षा, और खास करके उसे ह्यूमिडिटी भी कहते हैं या आर्द्रता भी कहते हैं, और पवनें हैं, पवन की दिशाएं हैं, उन पवनों की दिशाओं के साथ साथ में उसमें उसका वेग कितना है, कित, किस गति से वो चलती हैं, ये कई कंपोनेंट्स हो सकते हैं।
हम्म। हाँ।
लेकिन इन सबों को प्रभावित करने वाले किसी भी क्षेत्र विशेष का अलग अलग हो सकता है। खास करके अगर हम भारत की ही बात करें तो भारत के जलवायु को प्रभावित करने वाले उच्चावच एक महत्वपूर्ण कारक हो सकता है।
जी।
ऊंचावच से मतलब होता है उच्च और अवच, इन दो शब्दों के संयोग से उच्चावच बनता है, और इसीलिए ऊंचाई नीचाई का जिस तरह से वितरण है भूस्वरूप का, वह एक कारण हो सकता है।
उछावत।
आप देखते हैं कि भारत के उत्तरी भाग में हिमालय पर्वत है और इस तरह से पर्वतीय जो इलाका है वह उत्तर के ठंडी वायु को दक्षिण की ओर आने में रोकता है। अगर हम देखें तो सर्दी के मौसम में तापमान और अधिक घट जाता भारत के मैदानी इलाकों में, जो कि वो होने नहीं देता है। सर्दी बहुत पड़ती है, लेकिन फिर भी अगर ये मान लिया जाए, कल्पना कर लिया जाए कि अगर हिमालय ना होता तो जो भी साइबेरियन रीजन से, चीन से, मंगोलिया से, उत्तर से आने वाली पवनें ज्यादा सर्द होती हैं और वो और अधिक सर्द कर देती, यहाँ पर पूरा का पूरा बर्फबारी हो जाता।
दाती अगर वो जी, तो ये माउंट एवरेस्ट एक अवरोध की तरह है वहां पर।
हाँ, इसलिए मानसून एक तरह से यहाँ के क्लाइमेट को प्रभावित करता है। दूसरा प्रभाव उसका यह भी होता है कि जो भी मानसूनी पवनें होती हैं, जो मॉइस्चर लेडन विंड होती हैं, उन पवनों में जलवाष्प की मात्रा भरपूर होती है, वो आगे की ओर बढ़ती हैं।
जी।
अगर हिमालय पर्वत न होता तो ये उत्तर की ओर बेरोक टोक चली जाती और अवरोध न होने के कारण यहाँ पर वर्षा की कमी होती।
जी।
लेकिन चूंकि यहाँ पर हिमालय पर्वत है और आकर के ये पवनें टकराती हैं और टकरा करके ये ऊपर की ओर जाती हैं।
जी जी।
आपको भी पता होगा कि जैसे जैसे हम भू सतह से ऊपर की ओर जाते हैं तापमान में कमी होती है और तापमान कम होने के कारण वहां एक तरह से बादल का निर्माण होता है, घनीभूत होती हैं, यानी जो भी जलवाष्प होता है वो घनीभूत होता है, बादल का निर्माण होता है और वह बादल से जो बूंदें बनती हैं जो जलवाष्प है उस जलवाष्प से जब बूंद के रूप में परिणत होगा, जलवाष्प तो वो भारी होता है और वह भारी इतना होता है कि वो फिर हवा उसको सस्पेंडेड फॉर्म में नहीं रख सकती और इसीलिए वहां से वो बूंदें नीचे गिरने लगती हैं और इस तरह से बरसात होती हैं।
हम्म हम्म
तो इसलिए आप देखें कि जलवाष्प जो है वो घनीभूत होकर के हिमालय पर्वत के रुकाव के कारण वो होता है, बरसात होती है। दूसरा यह भी है कि तापमान आप देखें तो भारत के विभिन्न भागों में अलग अलग होता है। एक ही दिन में लेह लद्दाख में आपको बर्फबारी भी मिलेगी और बाकी अगर दक्षिणी भारत तक चले जाएं तो वहां पर कम से कम 35-40 डिग्री तापमान भी आज ही दिखाई देगा।
जी बिल्कुल।
तो इस तरह से तापमान में बहुत वेरिएशन होता है। इसलिए समुद्री किनारा होने के कारण भी वहां का सालों भर तापमान उतना ज्यादा नहीं होता है जितना कि राजस्थान में हम गर्मी के दिनों में देखते हैं।
हम्म जी, बहुत आर्द्रता रहती है वहाँ पे।
हाँ, तो आर्द्रता होती है वहां पर, गर्मी भी सालों भर होती है। इक्वलाइजेशन फैक्टर काम करता है, यानी तापमान वहां पर बहुत ज्यादा एक्सेसिवली हाई भी नहीं होता है और उतना एक्सेसिवली कम भी नहीं होता है। जबकि अगर आप राजस्थान का पश्चिमी हिस्सा मान लें जहां पर कि मरुस्थलीय इलाका है, उन मरुस्थलीय इलाकों में आप देखें तो दिन का तापमान अभी भी मेरे ख्याल से वो 35-40 डिग्री के आसपास पहुंच जाता होगा सितंबर में भी।
हम्म हम्म
लेकिन अगर आप जून की बात कर लें तो वहां पर तापमान करीब 45, 47, 48 डिग्री, 50 डिग्री तक पहुंच जाता है।
जी बिल्कुल।
लेकिन उसी दिन 24 घंटे के अंतराल पर सुबह में आप देखें तो करीब चार बजे, साढ़े चार बजे के आसपास तापमान वह करीब 17, 18, 20 डिग्री के आसपास पहुंच जाता है। तो यह भी एक कारण हो सकता है। अक्षांश हो सकते हैं। दक्षिणी भाग जो है वो आपका कम अक्षांश है, जैसे जैसे उत्तर की ओर जाते हैं वो अक्षांश बढ़ते जाता है।
तो अब एक सवाल और है, लेकिन इसको आपसे पूछने से पहले हम अपने श्रोताओं को ये बता दें कि अगर वो इस कार्यक्रम में भाग लेना चाहते हैं तो आपको बहुत ही सिंपल सा एक व्हाट्सएप नंबर है nine two eight nine zero nine four zero double four और इस पर आप अपने ऑडियो सवाल हम लोग प्रेफर करेंगे, आप भेजें और उसको हम ज़रूर से ज़रूर शामिल करेंगे। फिल्मों में भी सर आप देखते होंगे कि बारिश को बहुत अहमियत दी जाती है और बारिश पे एक से एक गाने भी बने हैं।
हाँ बिल्कुल। हाँ हाँ
चलिए, एक बहुत ही पुराना गाना है जो कि मैंने बहुत पुराना है, से 1957 की एक फिल्म थी दो आंखें बारह हाथ, उसमें एक बड़ा ही लाइवली सा गाना है उमड़ घुमड़ कर आई रे घटा।
अच्छा,
तो सुनते हैं इस गाने को।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
फिर हाजिर हैं और कार्यक्रम है अभ्यास, जिसमें हमारे एक्सपर्ट प्रोफेसर Ramashray Prasad जो कि बी आर Ambedkar College से हैं, और सर ने बहुत सारे सवालों के जवाब दिए आपके, लेकिन अभी भी कुछ सवाल ऐसे हैं जो हमारे पास हैं और आपको इंतज़ार होगा कि हम उन सवालों को लें। हमारा अगला सवाल है।
नमस्ते, मेरा नाम है विपिन, मैं बेगूसराय बिहार से हूँ। मेरा सवाल है, वाताग्र क्या है? चक्रवात निर्माण में वाताग्र की क्या भूमिका है?
जी।
वाताग्र शब्द से ही आप इसका अर्थ निकाल सकते हैं। वात प्लस अग्र, वाताग्र यानी दो तरह की पवनें हैं और दोनों एक दूसरे की ओर आपस में मिल रही हों तो दोनों ओर के उन पवनों का अग्रभाग वाताग्र कहलाता है।
जी। हम्म। ओके। हम्म।
वात का मतलब होता है वायु, इसलिए दो तरह की ठंडी और गर्म पवनें जब एक साथ आ, आकर के आमने सामने टकराती हैं, मिलती हैं, संयोग होता है, तो इस तरह से उसको हम वाताग्र का नाम देते हैं।
हम्म। जी।
और ये वाताग्र चक्रवात से संबंधित होता है, लेकिन चक्रवात भी जो भारत में आते हैं इस तरह के चक्रवात से उसका संबंध नहीं है, बल्कि एक उष्ण शीतोष्ण कटिबंध का चक्रवात है ये।
अच्छा।
शीतोष्ण का मतलब होता है वह भाग जहां शीत और उष्ण दोनों ही प्रकार की पवनें आपस में आकर के आमने सामने होती हैं।
उष्ण। हम्म।
खास करके ध्रुवीय प्रदेशों से आने वाली पवनें सर्द होती हैं, जो दक्षिण की ओर है, मैं उत्तरी गोलार्ध की मैं बात कर रहा हूं, तो उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी अटलांटिक या उत्तरी पैसिफिक ओशन में जो पवनें होती हैं वो आपको गर्म होती हैं। इसलिए ध्रुवों की ओर से आने वाली पवनें और गर्म पवनें जो कि आपको दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही होती हैं, दोनों के टकराव बिंदु पर एक तरह का वाताग्र का निर्माण होता है। अब ऐसे में होता क्या है, वाताग्र भी दो तरह के होते हैं, एक तो जिसमें कि उष्ण पवन का ज्यादा प्रभाव हो और दूसरा जहां पर शीत पवन का ज्यादा प्रभाव हो।
जी।
आप देखेंगे कि उत्तरी गोलार्ध में दाहिने साइड में, आपको भी पता होगा कि जब पवनें चलती हैं उत्तरी गोलार्ध में तो अपनी इंगित दिशा से दाहिने की ओर मोड़ करके चलती हैं, जिसे हम फेरल का नियम भी कहते हैं।
हाँ, हाँ।
वैसे इस प्रश्न से संबंधित नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इतना ही बता दूं कि उत्तरी गोलार्ध में चलने वाली पवनें अपने इंगित दिशा से दक्षिण की दाहिने की ओर मुड़ करके चलती हैं, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में ये बाएं की ओर मुड़ करके चलती हैं। चूंकि उत्तरी उत्तर से आ रही हैं, ध्रुवों से आ रही हैं, तो ध्रुवों से आने वाली पवनें जो होंगी वो अगर आपका फेस नॉर्थ की ओर है तो लेफ्ट साइड में आपको वो ठंडी पवनों का प्रभाव ज्यादा होगा, दाहिने की ओर आपको गर्म पवनों का होगा। और जब यहाँ पर टकरा करके इस तरह से दोनों मिलती हैं तो उस तरह से वो ऑक्लूडेड फ्रंट का निर्माण करती हैं और इस तरह से वहां पर ये चक्रवात आता है।
जी जी, और इससे सिमिलर ही क्वेश्चन है जो कि तान्या वत्स ने पूछा है।
मेरा सवाल है कि इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस ज़ोन क्या है और इसमें उत्तर या दक्षिण की ओर डेविएशन किस प्रकार होता है? धन्यवाद।
सर बिल्कुल यही बात आप अभी बता भी रहे थे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन यानी एक तरह से वह भाग जिसे हम हिंदी में कहते हैं अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र।
जी।
इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस वो है जहां पर कि इक्वेटोरियल रीजन में दोनों ही गोलार्धों से पवनें आकर के मिलती हैं और उनके मिलन बिंदु को हमारा एक तरह से देखा जाए तो इक्वेटोरियल क्षेत्र कहलाता है। और दोनों ओर की पवनें आकर के एक दूसरे से मिलती हैं। और अभी अभी मैं बता रहा था कि यहाँ जो उत्तरी गोलार्ध में अपने से इंगित दिशा से दाहिने की ओर और दक्षिण गोलार्ध में बाएं की ओर आकर के मिलती हैं। तो आप देखे होंगे, आपके किताब में डायग्राम भी होगा, वहां पर एक सर्किल में दिखाया हुआ होता है, उत्तरी गोलार्ध से दाहिने की ओर मुड़ते हुए आकर के विषुवत रेखा पर वो टकरा रही होती हैं पवनें। तो दोनों ही गोलार्धों से आकर के टकराने वाली पवनों को हम इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहते हैं। और ये एक तरह का आइडियल कंडीशन उस समय होता है जब सूर्य का डायरेक्ट सनलाइट होता है इक्वेटर पर, और ये होता है 21-22 मार्च और 21-22 सितंबर के आसपास। लेकिन जैसे जैसे सूर्य उत्तरायण होता है, उत्तर की ओर मार्च के बाद और सितंबर के बाद दक्षिण की ओर ये जाने लगता है। इनफैक्ट कहते तो हैं कि सूर्य जाता है, पर जाता सूर्य नहीं है, बल्कि पृथ्वी का झुकाव, पृथ्वी के एक्सिस पर झुकाव के कारण पृथ्वी के दक्षिणी गोलार्ध का झुकाव सूर्य की ओर होने लगता है। तो इस तरह से वो हमारा इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन होता है। जैसे जैसे हम मार्च से आगे की ओर बढ़ते हैं तो देखते हैं कि हमारे भारत में ही गर्मी बढ़ने लगती है और जैसे जैसे समय बीतता है मई जून तक सबसे तीव्र गर्मी पड़ती है। और इस तरह से ये जैसे जैसे उत्तर की ओर गर्मी बढ़ते जाती है, जो इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन था वह उत्तर की ओर सरकने लगता है और यही इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन जून के अंत तक या जुलाई के बिगिनिंग तक आकर के इंडो गैंजेटिक प्लेन में एक तरह से एस्टैब्लिश हो जाता है, जिसको हम मानसून ट्रफ का भी नाम देते हैं। यह मानसून का ट्रफ होता है जो कि एक तरह का लो प्रेशर होता है और ये यहाँ से इनवाइट करता है और इस तरह से पवनें आगे की ओर बढ़ती हैं। इसलिए इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन बेसिकली और कुछ नहीं बल्कि दो गोलार्धों के आकर के मिलने वाली पवनों का उत्तर और दक्षिण की ओर सरकाव है, जिससे मानसून आता है मई जून में।
और अब ये सवाल?
मैं सुभाष प्रजापति गुरुग्राम से। भौगोलिक दृष्टि से डेल्टा का आविष्कार किस प्रकार हुआ, समझाइए जरा।
आपका अभिप्राय मेरे ख्याल से नदी द्वारा बनाए जाने वाले डेल्टा से है और डेल्टा का आविष्कार न कह करके मैं कहूं कि इसे किस तरह से निर्माण है तो ज़्यादा बेहतर होता है, इसलिए कि भौगोलिक दृष्टिकोण से इसका निर्माण होता है। आप देखिए कि नदियां जो है उच्च भागों से बहते हुए अपना जल लेकर के आगे की ओर बढ़ती हैं। जब वो पर्वतीय क्षेत्रों में होती हैं उसमें काफ़ी तीव्र धारा होती है और पानी के साथ में बहुत तरह के सेडिमेंट्स उसमें होते हैं, तलछट होते हैं। लेकिन वह अधिक ढाल के कारण वहां पर तो बड़े बड़े बोल्डर्स, पेबल्स, ग्रेबल्स भी लुढ़कते हुए आगे की ओर बढ़ते हुए आते हैं। लेकिन जैसे जैसे वह जल आगे की ओर बढ़ते जाता है, नदी के मार्ग से होते हुए मैदानी इलाकों में आकर के ढाल कम होने के कारण उसमें प्रवाह बहुत कम हो जाता है, यानी कि उसमें गति कम हो जाती है और कम गति होने के कारण बड़े बड़े टुकड़ों को, बड़े बड़े सैंड पार्टिकल को, रेत के कणों को वो आगे की ओर नहीं बहा करके ले जा पाती। लेकिन जो भी सूक्ष्म किस्म के तलछट होते हैं वह बहते हुए पानी के साथ में समुद्र के किनारों तक पहुंच जाते हैं।
जी।
आपको भी पता होगा कि समुद्री इलाका एकदम फ्लैट होता है, वहां पर जब नदी पहुंचती है तो ढाल नगण्य हो जाता है और इसलिए वहां पर कम ढाल के कारण पानी बहुत धीरे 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 आगे की ओर बढ़ता है, समुद्र में जा मिलता है। लेकिन वो जो सूक्ष्म कण होते हैं बहते हुए जल के साथ में वहां तक पहुंचते हैं, वह धीरे धीरे डिपॉजिट होने लगते हैं, उनका निक्षेपण होने लगता है और उस निक्षेपण के कारण कई बार जो तलछट नदी के मार्ग में ही जमा हो जाते हैं और उस तलछट के जमाव के कारण एक तरह का डेल्टा का एक्सटेंशन होता है। वह आमतौर पर त्रिकोण या एक तरह से ट्रायंगुलर शेप में होता है और उस तरह से तलछट के जमाव के कारण ये हमारा डेल्टा का निर्माण होता है।
जी।
ये अलग अलग नदियां जो है अलग अलग प्रकार के डेल्टा बनाती हैं, जो अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं, जिसकी उसकी चर्चा अभी मुझको नहीं लगता है कि जरूरी है।
जी, बहुत सारे अलग अलग। नहीं, तो अब ये सही बात है कि हम लोगों ने बहुत ही अच्छी और फ्रूटफुल बातें की, लेकिन एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सेगमेंट है फैक्ट फाइल, तो हम बगैर वक्त ज़ाया किए सुनते हैं इस प्रोग्राम को। और इस बार का विषय भी बहुत इंटरेस्टिंग है, डांसेस ऑफ इंडिया।
भारत में नृत्य रूपों को शास्त्रीय और लोक नृत्य नामक दो श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। बहुत प्राचीन काल से भारत के शास्त्रीय नृत्य रूपों को एक अनुशासन और कला के माध्यम से खुद को भगवान को समर्पित करने का एक तरीका माना जाता है।
भारत में कई नृत्य हैं जो देश के हर राज्य से आते हैं, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त शास्त्रीय नृत्यों के केवल आठ रूप हैं। वे भरतनाट्यम, मणिपुरी, कथक, ओडिसी, कथकली, मोहिनीअट्टम, कुचिपुड़ी और सत्रिया हैं। तमिलनाडु का भरतनाट्यम भारत का पहला पारंपरिक नृत्य है। मणिपुरी नृत्य मणिपुर में सदियों की अवधि में विकसित हुआ। कथक उत्तरी भारत का एक प्रमुख नृत्य है और आज उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, मध्य प्रदेश और यहाँ तक कि पश्चिमी और पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में व्यापक रूप से प्रचलित है। ओडिसी नृत्य की उत्पत्ति पूर्वी भारत के ओडिशा में हुई है। कथकली या कहानी नाटकों में रामायण और महाभारत की कहानियों को दर्शाया गया है, जो केरल में आकार ले चुकी हैं। मोहिनी अट्टम भी केरल से ताल्लुक रखता है। कुचिपुड़ी की उत्पत्ति आंध्र प्रदेश से हुई है। असम के मठों में विकसित सत्रिया नृत्य है। भारत के लोक नृत्य केवल शरीर की गतिविधियों से कहीं अधिक हैं। वे छोटे क्षेत्रों में लोकप्रिय हैं। पूर्वी भारत का छऊ नृत्य ओडिशा, झारखंड और पश्चिमी बंगाल मार्शल परंपराओं, मंदिर के रीति रिवाजों और लोक का मिश्रण है। गरबा गुजरात से आता है, जो देवी दुर्गा को समर्पित एक पारंपरिक नृत्य है। रौफ जम्मू और कश्मीर का सुखदायक नृत्य है। राजस्थान के घूमर में पेचीदा सर्कुलर मूवमेंट शामिल होती हैं। असम से बीहू लोक नृत्य बीहू उत्सव के दौरान किया जाता है। लावणी महाराष्ट्र का एक नृत्य रूप है।
और दोस्तों, इसके साथ ही हम आपको आगामी परीक्षाओं की जानकारी भी दे दें और ये जानकारी देंगी दीपमाला।
बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान आईबीपीएस एक अक्टूबर को पीओ मेंस परीक्षा आयोजित करेगा। कर्मचारी चयन आयोग एक अक्टूबर को SSC junior Hindi translator paper एक की परीक्षा आयोजित करेगा। SSC Delhi police head constable ministerial पदों के लिए 10 से 20 अक्टूबर तक विभिन्न पालियों में ऑनलाइन लिखित परीक्षा आयोजित करेगा।
पिछले अंक में डॉक्टर स्निग्धा ने एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री पर आपसे कुछ सवाल पूछे थे और जो सवाल आपसे पूछा था उसका सही जवाब दिया है अभिनंदन कुमार मुजफ्फरपुर बिहार से। तो आपको अभिनंदन, बहुत बहुत मुबारक हो। अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी प्रोफेसर साहब से कि आप कुछ ऐसा एक छोटा सा सवाल पूछें, क्योंकि उसके जवाब में हमें अपने उस विनर को देना होगा एक ई सर्टिफिकेट। एक होड़ सी लग जाती है ई सर्टिफिकेट पाने के लिए। तो एक सवाल हमारे आज के एक्सपर्ट पूछेंगे हमारे श्रोताओं से।
आप अपने घर के रसोई में देखते हैं जब भी खाना बनता है तो वो भाप जो है ऊपर की ओर ही जाता है, कारण क्या है?
इस सवाल का जवाब आप हमें जल्द से जल्द 28 सितंबर तक प्रेषित करें। और हम अपने दोस्तों को ये भी बता दें, जानकारी दे दें कि AIR official यूट्यूब पर या फिर NEWS ON AIR app पर आप इस कार्यक्रम को लाइव सुन सकते हैं शनिवार रात साढ़े नौ बजे दिल्ली के एफएम गोल्ड चैनल यानी कि 100.1 मेगाहर्ट्ज़ पर। यूट्यूब पर इस कार्यक्रम को आप बार बार सुन सकते हैं, लाभान्वित हो सकते हैं। हमारे कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए हम बस मोबाइल उठाना है, व्हाट्सएप करना है हमें nine two eight nine zero nine four zero double four पर। अगर इसमें परेशानी हो तो आप हमें मेल भी कर सकते हैं abhyas dot A I R news at Gmail dot com पर। इस बार हमारा विषय होगा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तो आप हमें अपने सवाल जल्द से जल्द भेजें। सवाल भेजने की अंतिम तारीख 28 सितंबर होगी। अब मुझे यानी विनीता को दे इजाजत। नमस्कार।